पीली भीत में खेत की रखवाली कर रहे किसान की पडोसी किसान ने छोटी सी बात पर गला रेत कर हत्या कर दी और परार हो गया पुलिस ने मोके पर पहुंच कर शव का पंचनामा भर कर पोस्ट मार्चम के लिए भिज दिया और आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्श कर लिया है गटना थाना मादो टांडा छेतर के वीर खेडा गाउं की है बताया जारा है कि गाउं के भोला सिंग के खेत में 45 वरश्य जैराम सोयबिन की खेती की रखवाली करता है प्रोस में ही लाला राम का खेत है दो दिन पहले लाला राम के जानवर जैराम के खेत में चले गए और फसल का नुपसान कर दिया जिसे लेकर लाला राम वो जैराम में विवाद हो गया जिसके बाद गरामिनों ने दोनों को समझा दिया लेकिन अरोप है कि रात में लाला राम ने आकर जैराम की धारधर हत्यार से हत्या करती और फराथ हो गया पुलिस का कहना है कि मामले में आरोपी के खिलाफ रिपोर्ट दर्श कर ली गई है और जल्द आरोपी की गरफतारी की जाएगी किया हुआ आपके पिता जी के साथ है इसे हुआ ये बंका मारा किसने कि किसने रहने वाले हैं ये जन्माद और अब क्या गटना कैसे ये घटना होई यह लडाई हुई थी जाए कि चक्र में अच्छा कभ वी थी लडाई परसों साम को अच्छा पापा ने फून किया था मेरे पास साम को पही में फिर सुबह भी तो मैं गया फिर बहाँ नहीं लेने तो उसने गाली गेरी हो लाला राम ने फिर गाली उली बो देता था कि माथ हुआ हें बहाँ गए यह केढ़ ले आए जी फिर मैं डुकान जागा दोखे डिवाई फिर शाकिल नहीं खोल च्छा अच्छा फिर मैं चला यह दूकान में झिट लेन अच्छा फिर में चलाया इंशें कि आपको ख़बर कैसे लगी कि आपके पिता जी खतम हो गया किया नाम है मालिक का पोला सिंग ने फोन किया तो फिर मैं गया तो मुझे लाज़ पड़ी मिली वहां कितने वजे पहुंचे आप 11-12 लिरता है कि क्या नाम था आपके पिता जी गया जैराम और जिसके उपर आप आरूप लगा रहे हैं कहां के रहने वाले यह मालो संद्रा साथ इसमें जो मरतक है जैराम उसके लड़का तारा चंद ने थाने पर आकर सूचना दी कि उसके पिता जैराम की उसके गाउं पिता उसके सोया भी इंकी खेती की दुखवाली करते थे उसी के पडोस में लाला राम जो कि माध्यो टांडा की रहने वाला है वो भी खेत की दुखवाली करता था इनका दोनों का 25 तारीक को खेत में जानवर गुज़ने को लेकर विवाद हुआ था इसी बात को लेकर कल साम को कुछ विवाद हुआ जिसमें इनके द्वारा लाला राम द्वारा जैराम की हत्या कर दी गई यह सुझना ताराचंद के लड़के को खेत मालिक पूला सिंग ने दीती है मुकस्मा पंजीकत कर लिया गया है बाकी कारवाई की जा रही है पंचनामे के लिए सब को भेजा रहा चुपा है क्या वो मुल्चिम की गरफ्तारी की जाएगी अधी गरफ्तार नहीं हुआ लेकि गरफ्तारी का प्यास के जाएगी